मरसा प्रशान सावंद में जुड़ रहे हैं, प्रशान सार से एक बार करते हैं जरा बातचीत, करते हैं उनको connect और प्रशान सार बहुत बहुत शुक्रिया, first of all thank you very much, एक बार देर आप अपना व्यूपइंट क्लियर करोगे, निफ्टी बैंक पे और निफ्टी पे, क्योंकि निफ्टी में comfortably आप position carry कर सकते हो, कोई तकलिफ नहीं है, sir आपना हमको कल बता रहे थे कि मैं आपको बैंक निफ्टी का closing में बताऊंगा, वो कल हम गलती से आप से पूछ भी नहीं पाए, तो आप यह ही बताना चाहते हैं कि 3500 जब पार होगा तब आप इसको खरीद होगे जी डिम्पी जी मैं positionally एक trade देख रहा हूं, 35750 के उपर अगर यह hourly close दे दे, one hour, daily बात नहीं कर रहा हूं है, ठीक है, यह दिखी, यह आ गया, हाँ, बोली अब, जी, 35750 के उपर यह close दे दे, हमको शायद कल की expiry में ही इसके उपर 4500 point मुल जाएंगे, immediately, जो कि options में काम करने बहुत अच्छा होगा, हमें सिफिक hourly close दे, 25750 के उपर, तो अगर मालो ही कल gap के साथ खुल गया, 200-300 point तो, जी, खुल जाने दीजिए, candle close हो जाए, एक घंडे का candle इसके close हो जाए, 35750 के उपर, तो वो उसी मुह में 4500 point तुरं दे देगा, यह दोपर की expiring दे बहुत अच्छ की वेट की थी, निफ्टी के उपर, जाएगी, और बिल्कुल उसके बाद जो close दिया, उसके बाद ही निफ्टी उपर, उस वहां से तीन बार नीचे आई थी, तो अभी हम फिर bank निफ्टी के अंदर यह मान के चलें कि 750 हमारा एक breakout point भी है, और एक resistance भी है, यह भी कह सकते है है नम तो, मानलो किसी ने ले रखा तो उसको एक बात पता होनी चे ने कि 750 हमारे एक वीवर ने ले रखा क्या करना चाहिए, विदानता, जैसे मैंने आपको शायद लास्ट विक किसी ने पुजा था, ताटा स्टी चॉट करे गया, 1070 चल रहा था, मैंने का आदा मुझे य और वहां से मैंने बहुत अच्छे से बाउंस होके आए है, तो मेरे इसाप से आप इसमें थोड़ा होल किजिए, वेदानता में मैं सिफ एक ही चीज़ देख रहा हूँ, अगर आप इसका डेली चार्ट देखें, एकदम बेसिक, आपको दिख चाहेगा एक रेजिस्टन्स आपके लिए, और 280 के आसपास का समझ लो आप, बस बिलकुल, ठीक है, तो आप यह कहरें कि 280 के आसपास का जब ब्रेक मिले तब आप इसमें से बाहर निकल जाओ, ने तभी आड़ करो आप, इसके उपर जाए तभी आड़ करो, और जो इस पोजिशन में है, वो comfortably hold करो, मेर करेंज है, जहाँ पर एक छोटा सा गैप भी है, और एक मल्टिपल कैंडल्स का बेस भी है, तो 260, 260 आप अपना stop loss दो, बट खरीदो 280 के उपर, सर 20 रुपे आप फीछे का stop loss दोगे, तो फिर टार्गेट बढ़ा दोगे आप, इसको definitely positionally hold करोंगा, और मैं इसका target आपको Okay, 315 फिर ठीक है, फिर तो risk reward आपका justify जाएगा, 20 रुपे, 40 रुपे हो जाएगा, क्योंकि आप 280 के बाद जाके खरीद रहे हो, सर, ठीक है, 280 अभी मैरा भी मैनना है कि थोड़ा conviction का और बनाना, तो candle सोड़ी चोटी है, अंगल्फ हो जाने दो, थोड़ा सा आ जाने दो, ब बुल्स खेंच लेगा ना, इन सब बीर्स को एक बर साइड में किनारी लगाएगा, फिर अच्छा देगा नहीं, तो क्या होगा ना, कहीं पलिटी बिल्टी मार का तो फिर दिक्कत हो जाएगी, इसी 10-15 रुपे आपको जुला जुला देगा, तो आफ़र जाओगे, जी, पॉइंट ठीक है, आपको पॉइंट भी नोटीड है, सर, एक चेर जरह में और पदा कर लेता हूँ, एक बज़र है, स्कॉर्स और हीरोबोट का पॉपर देखलो आप, डिपी जी, शायद आपको याद है, किसने हमें एक लाइफ शो में पुचा था, MNM के बारे में, में क महीने में, और उस वक्त मैंने कहा था, कि थोड़ा होल्ड करो, मुझे लग रहा है कि जून का महीना आटो सेक्टर के लिए बहुत स्ट्रॉंग होगा, तो मारूती आपने अल्री देख लिया, साथ दोसों के आसपास, ताटा मोटर्स मैंने आपको फिर से कहा है कि 315 के पर, एंटर करना चाहिए, 1215, जी, ठीक है, सर, एक मन मैं जरा हो, शेयर ढूलू, येस, आगया मेरे को, मिल गया, ठीक है, एक मिन सर, मैं जरा चार्ट मैं भी लागा के देख लिए, पूरा-पूरा, आप कितना कह रहे हैं सर, जी 1215, एसकॉर्ट सर, 1215, अभी तो साथ ही च जी, डिम्पी जी, उसके नीचे है, ये सिर्फ कंसॉलिडेट करते रहेगा, इसके उपर ये तुरंत मुह देगा, तो तब तक आप इसमें काम मत कीजिए, दुसरे स्टॉक्स में कीजिए, तो फिर एक काम करें सर, छोड़ क्यों ना देए शेयर को भी, जी पिर्कुल बता देंगे, 12-15 आगया, हम कैसे नोटिस करवा दीजिएगा, फिर हम आपको बता देंगे, फिराल के लिए छोड़ दो, अचा सर, पता ने, इसको देख के मिले को ऐसा क्यों लग रहा है, कि कहिए 1080 को टेस्ट करने वापीस ही ना चला जाए, हाला कि 1120 नहीं चोड़ना और नीचे, 1080 भी जाएगा, पका जाएगा 101%, छोड़ने सर फिर इसको एक मिनिट के लिए, इस जोन में इसमें हाट डालना है, उपर की गैप सिधा दिख रही है, उस गैप की तरफ हम क्यों ट्रेड करें, लेफ साइड पे बहुत बड़ी गैप है, ठीक है, सर एक ना एक क परे, 105 ब्रेक आउट हो गया, आप शार इसके बारे मैं बुलिश भी थे, अब भी कह रहे थे, सुबह के हमारी ड्राइंग है, एक काम करता हूँ, मैं डेली से अवरली कर लेता हूँ, ताकि जारा अच्छे से क्लियर हो पाए, ये सुबह के हमारी लेफ नहीं के बात के दि हम दोनों पर थोड़ा सा अब रहम खाया कीजिए, अब उस कोशन पूचिए, हाथ वाद हम कोशिश तो करते हैं, ज्यादा से अरह लोगों को बताने की, सर एक बार जड़ा आई यार भी देखो, आज एक नया शेर आया गी, ता प्रकाश जी का सवाल है, आई यार भी, और सुबह छूट गया था, नहीं हमने कल लिया है न स्टार पेपर, मैंने मेरे से पूछना छूट गया था आपका, जी मुझो वही अपडेट देना, तो आपने पहले का आयर भी इंफ्रा जस्त थोड़ी दिर पहले मैंने तेखा है, ये वन थर्टी फोर की तरफ जा रहा है, ये एक resistance है, जिनके पास है, उस target के लिए hold कीजिए, अभी midway कोई enter ना करें, अच्छा ठीक है, तो वन थर्टी फोर का resistance है, जी जी, वन थर्टी फोर की तरफ ये जा रहा है, जिनके पास है, वो इसको hold करके रखें, जिनके पास नहीं है, अभी enter मत कीजिए, इसको बाद मे देखेंगे, ठीक है, तो आज तो सिर्फ profit book करने का दिन है ना फितो, जी बिल्कुल, बिल्कुल, मतलब मैं ये कहूंगा, कि अगर आपके पास है, तो आप एक 125 का trailing stop, मतलब आप एक chance दे रहे हो price को breakout करने की, वनना reverse हो जाए, तो आप बहुत नजदी profit book कर रहे हैं, ठीक ह आज profit book की है 10,000, ये global jobs hub के से हैं, अब किनका नाम तो नहीं पता है, निशन अपनी firm का नाम लिखा हुआ है, तो ये आपको thank you कर रहे थे, अब आते हैं सर वह आपके वह शांदार share, star paper, star paper, sir, 145, कल ही 140 हुआ, आप नहीं में को लगता है, 140 के नीची जाता, sir, ले ले क्या 5 और महंगा ही तो है, अगर मालों किसी को ले ले, लिंपी जी इसमें हमने पहली entry 134 के उपर करवाई थी, second कल 139, 140 में करवाई थी, इसने आज 150 छो लिया है, इसमें definitely invested रहे है, मुझे ये stock 175 75 कहने के लिए, बट 225 तक जाते हुए दिख रहा है, अच्छा, 225 तक जाएगा, जी मुझे, जितना मैं इस stock को पहचानता हूँ, इसकी मुझ अब शुरू होती है, तो इस तरीके से ही जाती है, तो ये 225, 220 तक तो जाना चाहिए, sir, आप जानते हैं, तो फिर हमार को तो म अलग से portfolio अपना बनाओ, उसमें एक लाग, डेड़ लाग, दो लाग, पांच लाग, जितना भी आपकी capacity, अपना पैसा थोड़ा अलग कर दो, रोज मर रहा के trading में मत जाओ, क्योंकि कई सारे shares ऐसे होते हैं, जैसे मैं sir का example बताता हूँ, सूबेक्स नाम की company थी, कहा था कि investment करके रखो, 27 पे share डबल हो सकता है, आज सुबह विवेक मिटल ने हमको 24 रुपे के गोकुल एगरो एक share दिया था, कहा था कि अच्छा चलेगा, 50-60 रुपे का हो गया, तो आप PC जैलर्स उन्होंने एक ऐसा shares दे रखा, बहुत सारे shares जैसे मिलते हैं, जैसे sir का एक share है, Reliance capital or our power, उन्होंने वो shares दे हुआ है, क्या पर रखो, वो portfolio ना रख लो, उसको बार बार राद देखें, मूचे ना जाने ना, पता ना करें, क्योंकि पता है, उसके बारे में तो रखना पड़ाएगा, जो share रोज मर रहा कि हैं, आँ से आप देखते हैं, ठीक, तो दोनों portfolio उ अलग और ट्रेडिंग अलग, investment वाले shares आपको category बता देंगे, स्टार पे पर उसी कडिगरी का share, किसी ने पांच रूपर कमाया, किसी ने आठ रूपर कमाया, किसी ने दस जज़र कमाया, किसी ने पंदरा मिज़र कमाया, ठीक है, वो अपनी जगे पर है, बटी है investment का share, sir, एक बरज़र है, UFO पे भी आज clear कर दो, फिर एक सवाल में आप से और पता करता हूं, वो है Adore Welding, और फिर Z Entertainment लेंगे, जल्दी यल्दी ले ले लेता हूं, sir, UFO दिपी जी, UFO मैंने कहां, एक पोजिशनल पोर्टफोलियो में रख दीजिए, बिल्कुल देखिया मत इसको, 70 रूपीस का पोजिशनल स्टाप लॉस लगाई है, होल्ड करके रखिया, आपकी जो investment है, मेरे हिसाब से अगर आप historical ही लेके, तो ये इसके dividend से ही आपको require हो जा जी, डिपी जी, बहुत बहुत अच्छे लेवल पे है, शायद हमने इसको 207 पे बात किती, जितना मुझे याद है, और ये शायद अभी इस मूँ में 240-245 के लेवल तक जा सकता है, तो जो है वो बने रहे हैं, जो नहीं है, वो इसमें पोजिशन भी ले ले ले, एक छोट में ये momentum में आ सकता है, ठीक है, तो आप ये कह रहे हैं, लेके जाएं इसको, को दिक्कत तो नहीं ना, जी, बिल्कुल, ठीक है, जी entertainment को लेके जा सकते हैं, सब ऐसे target का है, 230 तक का, जी मेरे हिसाब से तो इसमें मुझे 245 प्लस दिख रहा है, stop loss का दे रहे हैं, 200 के नीचे क 195, 195, exactly, हमने नोट कर दिया है, 195 का SL मिल जाएगा, 240 का अपना target रखो, अब जी entertainment आपकी जिमेवारी होगी लेने की, हमने बता दिया, stop loss, हमने बता दिया, जी entertainment, हमने बता दिया target, हमने ये भी कह दिया, कि आपका stop loss के आसपास लोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, हम ये भी कह रहे हैं कि profit के आसपास आप बुक करते चलना अपने time to time, तो अब आपकी responsibility शुरू हो गई है, कि आपको ये कैसे लेना है, levels पता लगे, reason पता लग गया, सब कुछ पता लग गया, नहीं तो अमोमन क्या होते हैं, लोग सिर्फ बता रेते हैं, ये ले लो, ये बेज द कोईएगे, सर मदर ससुमी BST करना है कि नहीं करना, मदर ससुमी चला हूँए शेयर है सर 12-14-15% हो गया, ये करना है कि सर इसको BST करना है कि नहीं करना, ये कर सकते हैं, बहुत अच्छी range से इसने कर सकते हैं तो नया वाला तो नहीं करें लोज को देख नहीं कि अधिन के पास पाइट है एक यह पॉइंट हो गया एक शेर में पीछे चूट गया वह है मयूर यूनिकोर्टस एक बर यह और शेर देख लो यह राजिस्तान की कंपनी है शायद मयूर यूनिकोटस एक बरसर ये देखना ये एनसीपे में लगा रहा हूं इसका भाव है 472 रुपे 44 परसेंट उपर है शेर अच्छा चल सकता है भाव अच्छे डिवेलप हो रहे है इसके अंदर जी लिम्पी जी ये काफी काफी अच्छा काउंटर लग रहा है स्ट्रॉंग लग रहा है तो जो भी इसमें है वो इसमें बने रहे और अराउंड 435 का स्टॉप लॉस रखते शायद इसमें 525 यानि जो प्रीवेस हाई है वो आ सकता है अभी तो नया तो नहीं लेना जिसके पास है वो ही रखे जी जिनके पास है वो रख लिजी कुए हम थोड़ आसा रेजिस्टन्स जोन में है तो यहां पर नई बाइंग करना में 425 का स्टॉप लास लगा देंगे ठीक है सब एक मिनिट रह गया मैं बस जल्दी से एक गारनेट कंस्ट्रक्शन करके कोई एक शेयर है अभी अभी किसी ने प्लीज पताईए सर काफी लोग सरलापॉली में थोड़े से हिचकी चा रहे थे क्योंकि वह लेवल पकड़के था अब फिर भी कह रहा था आप पकड़े रहिए कोई तकलिफ नहीं है और 33 32 अब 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 बहुत अच्छा चलने वाला है यह मुझे तो यह बहूत अच्छा और सर एक ना फैविकॉल की एड़ आती थी पकड़े रहिए एफ़ हम पकड़े रही है वह आप पकड़े र अब लेंगे आपका सवाल, गारनेट का, जिनका भी सवाल था, आज एक उप्ता गाई था, तो एक बार सर का इंपर नमबर बगरा दिखा दो, और सर इंपर सब को नोटिस कर लेंगे, और सब कर लीजेगा, तो ये सरलापॉली का हो गया काम, जिसको सारे काम, अथरय बाले है, पकते हैं, अब आपका सप्थ, जादे ही ने हुआ पूझा अब आपके इस जिता स्हीं पूछने प्रोज्चने के लिए जिम्भी जी बोलना बहुत पसंद है मुझे बस सामने सुनने वाले चाहिए सर हमारे पास तो बगवान के किलबा से दो कान और दोनों अच्छे हैं तो हम बहुत अच्छे से सुन लेते हैं जी बिल्कुल ठीक है सर मजा आता आपके साथ शो करने में पता भी निलगता टाइम कब कर में निकल गया असल में क्या होता ना जब मार्केट अच्छी हो पूछने वाला थोड़ा सा अच्छे से वैसे वाला पूछे कि हाँ जो ट्रेडर्स को चाहिए जो इन्वेस्टर वाला कॉश्चन है और बताने वाला भी उतने अच्छे से बताए हाँ हाँ तो हाँ ना तो ना नो अबलिगेशन तो फिर कहना चीज अच्छी निकल के आती है ठीक है सार बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू बेरे मच तो फिलाल इस कारेकम को यही समेट रहे हैं आज के क्लोजिंग शो को कल सुबह दस बज़ आपके साथ जूड़ेंगे हम आपसे तोड़ा रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि जब आप सुबह जूड़े ना दस बज जवाब लेते चलेंगे बाद में क्या होता है एकदम से पाइल अप हो जाता है कोशनल्स का फिर जोर जोर से भागना पड़ता है जो हम नहीं चाहते हम ही चाहते हैं तसली बक्ष आपको जवाब दिया जाए नमस्कार